हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं DRDO STA B का यहाँ पर टायर टू का भी रिजल्ट यहाँ पे जारी हो चुका है। तो बात करेंगे कि इस बार कितना कट ऑफ बना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखेंगे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आप देखेंगे click here to check the final result of S T A B लिख के आ रहा होगा। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको सबसे पहले पोस्ट अप्लाइड फॉर पूछा जाएगा, किस पोस्ट के लिए आप आपने अप्लाई किया था उसका यहाँ पे आपको सिलेक्शन करना है। इसके बाद जो आपका एप्लीकेशन नंबर था आपको अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालना है और उसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड देखेगा, इस कैप्चा कोड को यहाँ फिलअप करना है और उसके बाद नीचे यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन आएगा, आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सबमिट के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपका जो डिटेल होगा वो देखने को मिलेगा और उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं वो देखने को मिलेगा, उसके बाद किस सब्जेक्ट में गए थे वो दिखेगा और उसके बाद परसेंटाइल स्कोर देखने को मिलेगा। यानी इस बार किसी भी प्रकार का मार्क्स यहाँ पे शो नहीं करवाया रहा है डीआरडीओ, ना टायर वन का ना टायर टू का, यहाँ पे सिर्फ परसेंटाइल पे ही खेल हो रहा है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं लिखा होगा C B T, C B T status क्या आपका हो रहा है, तो यहाँ लिखा आ रहा है क्वालिफाइड बट not शॉर्टलाइज। अब ये बच्चों को बहुत से यहाँ पर होगा भाई क्वालिफाइड तो कर गया पर शॉर्टलाइज क्यों नहीं हुआ, वो बात बताऊंगा क्या होगा। अभी बात कर लेते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग का है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग का ये है, तो यहाँ पे कट ऑफ कितना गया वो आपको पहले दिखा देना चाहता हूँ। तो इसके ऊपर कट ऑफ के ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे जो कट ऑफ होगा वो देखने को मिल जाएगा। अब जैसे यहाँ देख पा रहे हैं एस टी ए बी यहाँ लिखा हुआ है, ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग का वो आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देख रहे हैं जनरल कैटेगरी के लिए 91.14 जो यहाँ पे परसेंटाइल स्कोर बना है, ये कट ऑफ नहीं है, ये परसेंटाइल स्कोर है। एससी का यहाँ पे 82.47 है, एसटी का 56.96 है और ओबीसी का 89.62 है और ईडब्ल्यूएस का 87.13 है। और उसके अलावा जो भी विकलांग और कैटेगरी में जो आते हैं उनका यहाँ पे कट ऑफ शो किया गया है। तो यहाँ पर कट ऑफ यहाँ परसेंटाइल के रिस्पेक्ट में है। अब परसेंटाइल जो होता है आपके शिफ्ट में मैक्सिमम कितने बच्चे ने टॉप किया उसके हिसाब से फिर यहाँ पे कट ऑफ बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे ओबीसी और जनरल और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस सभी का यहाँ पे कट ऑफ यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अब बहुत से बच्चों का ये भी क्वेश्चन होगा कि मार्क्स यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर अपलोड होंगे, तो यहाँ पे मार्क्स अपलोड होने का बहुत ही कम चांस है, क्योंकि यहाँ पर सी बी टी टू के अंदर यहाँ पर रिजल्ट जो आता है इसी में हमको टायर वन का टायर टू का मार्क्स दे देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर मार्क्स नहीं दिख रहा है। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि डीआरडीओ आपको मार्क्स नहीं बताने वाला इस बार है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं जो बच्चों का लिख के आ रहा है कि क्वालिफाइड हैं पर शॉर्टलाइज नहीं है, वो क्या है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं प्रोविजनल सिलेक्शन क्राइटेरिया जो दिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ साफ साफ है कि provisional selected will be based on the order of merit in tier two examination, यानी कि जो आपका मेरिट बनेगा वो टायर टू में आपने जितना मार्क्स लाया होगा उसके हिसाब से बनेगा। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, यानी जो क्वालिफाई करने के लिए जो मार्क्स दिया गया है वो फोर्टी परसेंट दिया गया है जनरल और ओबीसी कैंडिडेट को। तो इन जो बच्चे क्वालिफाइड तो लिखा हुआ पर यहाँ पे शॉर्टलाइज नहीं हुए हैं, इसका मतलब ये हो रहा है ना कि वो चालीस परसेंट जो ओबीसी और जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ मांगा गया था उनको पार कर रहे हैं। लेकिन और एस सी एस टी का अगर बिलोंग कर रहे हैं, अगर आपने पैंतीस परसेंट मार्क्स ऑब्टेंड किया है तो यहाँ पे आप एस सी एस टी में क्वालिफाइड कहलाएंगे पर सिलेक्टेड नहीं कहलाएंगे, तो यहाँ पे बताया गया है। और सिलेक्टेड जो हो रहे हैं वो कट ऑफ के हिसाब से हो रहा है, यानी कट ऑफ जिसका जितना ज़्यादा जा रहा है उसके हिसाब से कट ऑफ को अगर आपने मार्क्स पार किया है तभी आप यहाँ पर शॉर्टलाइज हो रहे हैं। अब इसके बाद जो बच्चे शॉर्टलाइज हो चुके हैं उसको एक बार हमारे तरफ से बहुत बड़ा कि आपको यहाँ पर आगे के लिए आपको कंफर्म नौकरी हो चुका है। अब अच्छी तरह से मेहनत करेंगे आपको और उसमें अच्छा तरक्की मिल सकता है। अब बात करेंगे यहाँ पर कि जो बच्चे अब यहाँ पर डीवी के लिए जाएंगे उनको हर एक डॉक्यूमेंट्स बना के रख लेना है। मेन है कैटेगरी सर्टिफिकेट, जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा वो ध्यान रखेंगे। तो जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसको सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में आपको बना के ले जाना होगा, तो वो आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कास्ट सर्टिफिकेट से अगर आप नहीं दे पाएंगे तो आपको जनरल माना जाएगा। अगर जनरल कट ऑफ पार नहीं कर पाएँ तो आपका यहाँ पर रिजल्ट चला जाएगा, आपको सीट खाली हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये आपको यहाँ पे अपडेट था वो मैंने आपको दे दिया है। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.